नमस्कार दोस्तों, pathfinder पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, किसी भी लोकतांत्रिक देश के लिए जहां एक तरफ निर्वाचन की प्रक्रिया बहुत महत्वपूर्ण होती है, वहीं दूसरी तरफ निर्वाचन का फ्री और फेयर होना, election to be free and fair जो कंडक्शन है वो और ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, जिसके लिए समय समय पर इलेक्टोरल रिफॉर्म्स लाए जाते हैं। हाल ही में इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने political parties को मिलने वाली डोनेशन के संदर्भ में एक सख्त रवैया अपनाते हुए सरकार को कुछ चीज़ें रेकमेंड की हैं। क्या है वो चीज़ें, किस तरह की political donations की हम बात कर रहे हैं और इस संदर्भ में इलेक्शन कमीशन ने क्या-क्या प्रपोज किया है, उन सभी चीज़ों के बारे में आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं। सबसे पहले न्यूज़ हेडिंग्स देख लेते हैं। Election Commission of India seeks restrictions on cash donations to political parties, rights to government. Restriction की बात की जा रही है कैश डोनेशन पर। Donation of over two thousand rupees to parties can't be anonymous. अब दो हज़ार रुपये से ऊपर की जो डोनेशन पार्टीज़ को दी जाती है वो बेनामी नहीं होनी चाहिए, ऐसा सजेस्ट किया है इलेक्शन कमीशन ने। साथ में जो पोल पैनल है वो कहीं ना कहीं ट्रांसपेरेंसी की बात कर रहा है पॉलिटिकल फंडिंग में। इन सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में बात करेंगे, पहले न्यूज़ देख लेते हैं। सो इलेक्शन कमीशन ने प्रपोज किया है कि political parties को डिसअलाउ कर देना चाहिए to accept more than twenty percent of total donation in cash. बीस प्रतिशत से ऊपर की अपनी टोटल डोनेशन का बीस प्रतिशत ही केवल कैश में ले सकते हैं, उससे ऊपर नहीं ले सकते हैं। और साथ में they declare names of donors for amount above two thousand. और दो हज़ार से ऊपर का कोई डोनर है, अगर दो हज़ार रुपये से ऊपर कोई डोनेशन दे रहा है तो ऐसे डोनर का नाम भी डिक्लेयर करना चाहिए। ईसी ने सजेस्ट किया कि पार्टीज़ को, जो भी political parties हैं उनको, जो अगर उनको कभी कोई फॉरेन फंड्स मिले हैं या उन they have received some foreign funds, they should declare that, वो उनको डिक्लेयर करें। यहाँ मैं आपको बता दूं कि हमारा रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट नाइनटीन फिफ्टी वन और foreign contribution regulation act F C R A twenty ten, दोनों ही एक्ट्स किसी भी political party को फॉरेन फंडिंग अलाउ नहीं करता है। लेकिन अगर कोई political party ऐसी फंडिंग ले रही है तो उसको असेस करने के लिए इलेक्शन कमीशन के पास कोई मैकेनिज्म फ़िलहाल नहीं है। इसी संदर्भ में chief election commissioner of India Rajiv Kumar ने एक लेटर लिखा union law minister Kiren Rijiju को और रिकमेंड किया कि कुछ अमेंडमेंट्स लाने की आवश्यकता है in the representation of people act nineteen fifty one. आज के सेशन में इन्हीं सब चीज़ों के बारे में हम डिटेल में बात करने वाले हैं। उससे पहले और क्या-क्या प्रपोज किया गया है और क्यों प्रपोज किया गया ये समझ लेते हैं। तो इलेक्शन कमीशन ने प्रपोज किया है कि जो कैश डोनेशन है it should be limited at twenty percent, बीस प्रतिशत पर ये लिमिट हो जानी चाहिए जैसा कि मैंने आपको बताया, या फिर मैक्सिमम ऑफ रुपीज़ ट्वेंटी करोड़, अधिकतम बीस करोड़ रुपए तक की डोनेशन होनी चाहिए, जिससे कि इलेक्शन फंडिंग है जो ब्लैक मनी की उसको क्लेंज किया जा सके, जो काला धन है वो इलेक्शन में फंडिंग में ना आए, इसको इंश्योर करने के लिए क्लेंजिंग की तरह देखा जा रहा है ये।
ये जो अमेंडमेंट आया है इससे क्या होगा? इससे एक और चीज़ होगी कि जो भी पार्टीज़ हैं या कैंडिडेट्स हैं वो एक सेपरेट अकाउंट मेंटेन करें। ये भी प्रपोज किया गया है। जितनी भी रिसीट्स आ रही हैं, जो भी पेमेंट्स उनको आ रही है इलेक्शन के संबंध में, उसको एक अलग अकाउंट में रखा जाए, उसके लिए एक अलग अकाउंट मेंटेन किया जाए और उस अकाउंट को ट्रांसपेरेंटली डिस्क्लोज किया जाए अथॉरिटीज़ को एज इलेक्शन एक्सपेंडिचर। उस पैसे को इलेक्शन अथॉरिटीज़ को भी डिक्लेयर किया जाना चाहिए कि आपको ये इलेक्शन एक्सपेंडिचर के लिए पैसा लग रहा है। इससे कुछ महत्वपूर्ण चीज़ें होंगी, जैसे हमें पता लग जाएगा फंडिंग कहाँ से आ रही है, कितनी फंडिंग आ रही है, इसके साथ साथ कितना पैसा खर्च हो रहा है इलेक्शन में, इन सभी चीज़ों के बारे में पता लगेगा। ऐसा रिकमेंडेशन अभी फिलहाल इलेक्शन कमीशन की तरफ से आया है। इसी के बारे में और ज़्यादा डिटेल में बात करते हैं, बट बिफोर मूविंग फॉरवर्ड आप मुझे फॉलो कर सकते हैं pathfinder के Telegram Channel पर, आप मुझे फॉलो कर सकते हैं NDLIVE10 पर भी for all my class details, schedules and PDFs. Unacademy app पर भी आप मुझे फॉलो कर सकते हैं मेरी स्पेशल क्लास और प्लस कोर्सेज के लिए। एनरोल करने के लिए आपको सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है NDLIVE10। Plus course मेरा शुरू हो रहा है 22 सितंबर से शाम 6 बजे। डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगी। Why Unacademy? Because Unacademy subscription आपको बहुत सारे बेनिफिट्स देता है, जैसे widest choice of educators, unlimited views on lectures, live mentorship, daily answer writing practice, along with the result that we are producing year after year. Now, in recommendations की आवश्यकता क्यों है, क्यों ये recommendations लाई गई हैं? तो इस संदर्भ में कहा गया है कि इनका उद्देश्य है कि इलेक्शन की प्रक्रिया में एक तो रिफॉर्म्स लाए जा सके और ट्रांसपेरेंसी लाई जा सके, ट्रांसपेरेंट बनाया जा सके इन टर्म्स ऑफ donations. जो donations, जो फंड्स मिलते हैं political parties को, इसके साथ साथ ना केवल डोनेशन की प्रक्रिया को और ज़्यादा बेहतर बनाने की बात करें, रिफॉर्म सुधार लाने की बात करें, ट्रांसपेरेंसी की बात करें, बट ऑल्सो जैसा मैंने आपको बताया एक्सपेंडिचर जो हो रहा है political parties के द्वारा इस रेस में जीतने के लिए, इलेक्शन में कई बार क्या होता है ना, we know the problems with the elections is muscle power, money and muscle power, बाहुबल है ना, पैसा और बाहुबल के आधार पर कैंडिडेट जीत जाते हैं, उसको टिकट मिल जाते हैं। तो इन सब चीज़ों को चेक करने का भी ये काम कर सकता है। ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ होगी। As per the rules in force currently, अभी जो रूल्स हैं हमारे यहाँ पर, political parties को डिस्क्लोज करने होते हैं अपने donations अबव 20,000। अभी जो donations आ रहे हैं political party को 20,000 से ऊपर के donations केवल वो डिस्क्लोज करते हैं, जो वो देते हैं अपनी कंट्रीब्यूशन रिपोर्ट में, जो सबमिट करते हैं इलेक्शन कमीशन को। अगर ये अमेंडमेंट आ जाता है तो क्या हो जाएगी limit? Limit would be 2000 and above, 2000 से ऊपर का डोनेशन डिक्लेयर करना पड़ेगा। ठीक है, इलेक्शन कमीशन का जो प्रपोज, अगर ये अप्रूवल हो जाता है इस पे प्रपोजल पे, तो 2000 से ऊपर की डोनेशन भी रिपोर्ट करनी पड़ेगी, जिससे कि ट्रांसपेरेंसी आने की चांसेस हैं इन दी फंडिंग, इसलिए प्रपोजल आया है। नाउ क्यों इसकी आवश्यकता पड़ी या क्या है इसका बैकग्राउंड? तो इसका बैकग्राउंड ये है कि अभी पोल पैनल ने रिसेंटली डीलिस्ट किया 284 defaulting and non compliant registered unrecognised political parties, जिनको आर यू पी पीज भी कहा जाता है। नॉन कंप्लायंट जो कंप्लाई नहीं करती हैं, registered unrecognised political parties, registration तो उनका हुआ है, ईसी का रजिस्टर्ड है, लेकिन रिकग्निशन नहीं मिला है उनको अभी इलेक्शन कमीशन से। Declaring and also declaring more than 253 of them inactive. इनमें से दो सौ तिरपन political parties ऐसी हैं जो रजिस्टर्ड तो हैं लेकिन रिकग्नाइज नहीं है, नॉन कंप्लायंट है, कंप्लाई नहीं करती हैं, उनको इनएक्टिव भी घोषित किया है। तो हाल ही में ऐसा हुआ है। पहला तो चीज़ ये हुई। दूसरा, recently income tax income tax department ने रेड मारी है कुछ एंटिटीज पे across the country on charges of take tax evasion after election commission shared its report. Election commission ने जब अपनी शेयर अपनी रिपोर्ट शेयर की, जिसके बारे में आपको बताऊंगी कि भाई जो भी सीबीडीटी की अथॉरिटीज़ हैं उनको कहा कि भाई इन पे रेड मारी है और बहुत पैसा बरामद वहाँ से हुआ है। एक्चुअली रिपोर्ट क्या थी, इलेक्शन कमीशन को पता लगा कि कुछ donations जो political parties ये कह रही हैं कि उनके पास कोई डोनेशन नहीं आ रही, कि डोनेशन कितनी है, निल। डोनेशन जो आ रही है वो निल बता रही हैं, लेकिन उनके जो अकाउंट जब ऑडिट किए गए, उनके ऑडिटेड अकाउंट की जो स्टेटमेंट है वो बहुत बड़ा अमाउंट दिखा रही है, उसकी रिसीविंग दिखा रही है। Providing large scale transaction in cash, जिसमें अधिकतर ट्रांजैक्शन कैसी है, कैश में है, below the threshold limit of twenty thousand. मतलब क्योंकि बीस हज़ार से ऊपर का जो अमाउंट है वो डिक्लेयर करना है। ऐसे में क्या किया गया, बीस हज़ार से कम की बहुत सारी ट्रांजैक्शंस कर दी गई, मल्टीपल ट्रांजैक्शंस जिसको डिस्क्लोज नहीं किया गया, पता नहीं लगा, लेकिन जब ऑडिट ऑडिटेड अकाउंट देखे गए तो वहाँ पर वो ट्रांजैक्शन पकड़ी गई, जिसके बाद इलेक्शन कमीशन ने रेकमेंड किया सीबीडीटी को कि इनकम टैक्स की रेड होनी चाहिए। इसके साथ साथ इलेक्शन कमीशन ने ये भी कहा है कि जो donations हैं, कैश डोनेशन को रिस्ट्रिक्ट किया जाए ट्वेंटी परसेंट पे, जैसा कि मैंने आपको भी बताया, और maximum twenty crore out of the total fund received by a party, whichever is less, जो भी इन दोनों में से कम है, विच एवर इज लेस, बीस करोड़ या ट्वेंटी परसेंट, इससे भी क्या होगा, इंप्रूवमेंट होगा। इसके अलावा और क्या रिकमेंडेशंस हैं, यहाँ पर ट्रांसपेरेंसी जो एक्सपेंडिचर है, जो खर्चा होता है इलेक्शन के दौरान, उसमें ट्रांसपेरेंसी लाने के लिए बाय द इंडिविजुअल कैंडिडेट जो इलेक्शन में जा रहा है, और फंजेबिलिटी को जो एक जिस तरह से एक्सपेंडिचर हो रहा है उसको कंट्रोल करने के लिए, रिमूव करने के लिए इलेक्शन कमीशन ने डिजिटल ट्रांजैक्शन और अकाउंट पे चेक ट्रांसफर्स मैंडेटरी करने की बात भी की है। ये रिकमेंड किया है सभी एक्सपेंसेस पर जो दो हज़ार से ऊपर है to a single entity और पर्सन। जिस तरह से ट्रांजैक्शंस हुए, they were not recorded, they were not mentioned, बीस हज़ार से कम, उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये का ट्रांजैक्शन, इस तरह के ट्रांजैक्शंस, इस प्रॉब्लम को रिकवर करने के लिए, इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए क्या कर दिया गया, रिकमेंडेशन क्या आया है कि अब जो भी ट्रांजैक्शन दो हज़ार से ऊपर होंगे किसी सिंगल एंटिटी को, they should be either digital transaction, मतलब उसका रिकॉर्ड होना चाहिए, it should be white, या फिर वो अकाउंट पे ही चेक से ट्रांसफ़र करना मैंडेटरी करना ज़रूरी है। वही पैसे का जो इम्पैक्ट ऑफ मनी है या अफेक्ट ऑफ मनी है ऑन द इलेक्शन, उसको किसी तरह से कंट्रोल या कर्ब करने की तरफ ये प्रक्रिया है या अमेंडमेंट की बात कर रहे हैं ना। According to the government source ये कहा जा रहा है कि जैसे अगर ये अमेंडमेंट आ जाता है तो अमेंडमेंट आएगा किसमें, it will be made in rule 89 of the conduct of election rules 1961। इसमें अमेंडमेंट किया जाएगा अगर ये वाले अमेंडमेंट लाने हैं तो, because this is the act, this is the rules, the conduct of election rules 1961, जो कि इलेक्शन में पैसे कैसे खर्च होता है उसको बेसिकली मैनेज करते हैं। A candidate would have to maintain a separate account, और अलग से अकाउंट मेंटेन करना पड़ेगा under this rule for receipt and payments related to elections and the same has to be transparently disclosed, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया, और वो डिस्क्लोज भी करना पड़ेगा उस पूरे अकाउंट की डिटेल्स को। सो, मतलब आप अपना पुराना अकाउंट नहीं यूज़ कर सकते हो। अभी क्या है, अलग से अकाउंट मेंटेन करने के लिए इंस्ट्रक्शन तो दी गई इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के द्वारा, लेकिन कुछ लोग करते हैं कुछ लोग नहीं करते हैं। जब ये मैंडेटरी हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, फिर everybody has to follow it. अभी तो सिर्फ ये इंस्ट्रक्शन की तरह जा रहा है, फिर it will become a rule. Instructions और रूल में instructions can not be, can be denied, but rules have to be followed, otherwise there is a provision of punishment, है ना। तो this is why election commission wants it to become a part of conduct of election rules here. Now election commission also wants कि जो भी कैंडिडेट हैं वो इलेक्शन के लिए मैंने बता दिया आपको, पैसे के लिए अलग से अपना अकाउंट खोलें और उस अकाउंट की डिटेल्स भेजी जाएं इलेक्शन कमीशन को समय समय पर। इलेक्शन कमीशन इलेक्टोरल रिफॉर्म्स में ये भी कह रहे हैं कि जो भी फॉरेन डोनेशन है, ensure that no foreign donation creep into the funds of parties. Foreign donation नहीं आनी चाहिए into the funds of the parties as stipulated under Representation of People Act and Foreign Contribution Act, Contribution Regulation Act, RPA 1951 और FCRA 2010 के अंडर ये भी इंश्योर करना ज़रूरी है, या ये भी एक तरह से रिफॉर्म लाना ज़रूरी है कि पैसा आ ही ना पाए। अभी आ रहा है कि नहीं आ रहा उसका असेस करने का तरीका नहीं है। इलेक्शन कमीशन ये रिफॉर्म भी चाहता है कि वो असेस हो जाए और पता लगे और ये बेसिकली पैसा आए ना, फॉरेन फंडिंग आए ही ना पार्टीज़ को। ठीक है, चलिए कुछ बेसिक समझ लेते हैं। Basic let's talk about election commission of India quickly and RPA 1951। Now किसी भी लोकतंत्र के लिए फ्री और फेयर इलेक्शन कंडक्ट कराना एक एसेंशियल कंपोनेंट है, जैसा कि मैंने आपको शुरुआत में बताया। ये इंश्योर करने के लिए कि हमारे इलेक्शंस फ्री फेयर हो, इम्पार्शियल मैनर में हो, हमारे संविधान के निर्माताओं ने पार्ट 15 इनकॉर्पोरेट किया, जिसमें आते हैं आर्टिकल 324 से लेकर आर्टिकल 329, जो कि एम्पावर करते हैं पार्लियामेंट को to make laws to regulate the electoral process. Election commission of India है यहाँ पर, साथ में इलेक्टोरल प्रोसेस को लेकर लॉज बनाने के लिए भी अधिकार दिए गए हैं। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है ये एक वॉच डॉग की तरह काम करता है of free and fair elections in the country. And article 324 provides for the establishment of Election Commission of India. Very very important. इस कॉन्टेक्स्ट में पार्लियामेंट ने समय समय पर कुछ एक्ट्स इनैक्ट की हैं, जिसमें रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1950 एंड 1951 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, जो कि बहुत सारी चीज़ों के बारे में बात करती है। जैसे 1950 बेसिकली कंडक्ट ऑफ इलेक्शन की बात करती है, 1951 वहीं डिस्क्वालिफिकेशन, इरेगुलरिटी एटसेट्रा की बात करती है। तो जो अमेंडमेंट आ रहा है वो इसमें आने की बात हो रही है। RPA 1951, not 1950, do not get confuse. अभी मेंस में क्वेश्चन भी आया नाइनटीन आरपीए एक्ट पर, है ना। चलिए रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल एक्ट 1951 के जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है वो देख लेते हैं। ये एक्ट प्रोविजन बनाती है for the conduct of elections in the country, ठीक है। 1950 बात करती है कि कैसे होगा, कि जैसे वोटर्स लिस्ट की बात हो जाएगी, पार्टीज की बात होगी, इस सब की बात करती है। यहाँ पे इलेक्शन कंडक्शन रेगुलेशन की बात हो रही है। It talks about the corruption and all other illegal activities related to elections, जो भी समस्याएं हैं। The act make provision for dispute redressal in matter connected to election, dispute कैसे रिजॉल्व होंगे, रिड्रेसल कैसे होगा, इसके बारे में। और साथ साथ ये क्वालिफिकेशन और डिस्क्वालिफिकेशन के ग्राउंड्स भी बताती है for MPs and MLAs, member of parliament and member of legislative assemblies. इस एक्ट में यहाँ पर हम देख सकते हैं, इसमें देख सकते हैं जो चेंजेस लाने की बात कर रहे हैं, अमेंडमेंट लाने की बात जो चल रही है, ठीक है। आई होप आपको ये समझ में आया होगा। होपफुली ये अमेंडमेंट पारित हो जाए, ये संशोधन आ जाए और इलेक्शन की जो प्रक्रिया है उसमें जो पैसे का इन्वॉल्वमेंट है उसको हम मिनिमाइज कर सकें या कम से कम उसका मिसयूज़ ना हो, ये हम उम्मीद कर सकते हैं इन द कमिंग फ्यूचर। आप क्या सोचते हैं मुझे बताइएगा। Now for Unacademy subscription you have to use my code NDLIVE10। किसी भी Subscription के लिए आप मेरा कोड यूज़ कर सकते हैं NDLIVE10 to avail the best discount. So Unacademy के साथ आपको फिलहाल सितंबर में 23 सितंबर तक मिल रहा है एक्सटेंशन ऑफर, जहां पर आपको 12 महीने में एक महीने का, 24 महीने में CSE अश्योर यानी एक साल का एक्सटेंशन, 36 महीने में भी CSE अश्योर एक साल का एक्सटेंशन, 18 महीने के Subscription पर 4 महीने का Subscription फ्री मिल रहा है आपको। एनरोल करने के लिए सिर्फ मेरा कोड यूज़ करना है NDLIVE10। NDLIVE10 आपको कोड याद रखना है। बैचेस शुरू हो रहे हैं 22 सितंबर से, मेरा बैच भी शुरू हो रहा है शाम 6 बजे से मेरी क्लासेस शुरू हो जाएंगी। You can go enroll now with my code NDLIVE10 here. CSE Combat 25 सितंबर को हर संडे होता है सुबह 11 बजे, अभी जाकर एनरोल कर लीजिए। Mains Test Series शुरू हो चुकी हैं, सब्सक्राइब करना है आपको केवल 14,990 रुपये में आपको ये सीरीज़ मिल जाएगी, जिसमें आपको 30 प्लस टेस्ट मिल रहे हैं, सुपीरियर मॉडल आंसर्स मिल रहे हैं, प्रैक्टिस मिल रही है, कस्टमाइज फीडबैक और इवैल्यूएशन मिल रहा है एटसेट्रा। Iconic Subscription में आपको बहुत सारे बेनिफिट्स मिलते हैं like physical notes etcetera guys, ये भी आप यूज़ कर सकते हैं। 0% EMI का ऑप्शन भी अवेलेबल है हमारे पास। डाउट दरबार में आपको एक QR कोड स्कैन करना है और क्लासेस अटेंड करनी है, अपने सभी डाउट्स रिजॉल्व करने हैं। These sessions are absolutely free.
So that's it from my side. I hope you like the session. Don't forget to like, share and subscribe to the channel. That's it from my side. Take care. God bless you. And don't forget to use my code NDLIVE10 for your subscription on Plus and Iconic. That's it from my side. Thank you.